ईश्वरहीनता एक आवश्यक विषय वाणी पीटिया से भौतिक संसार अधिकाधिक ईश्वरविहीन होता जा रहा है और परिणाम स्वरूप हर चीज अशांत स्थिति में है। यदि ये जारी रहा तो भगवान निश्चित रूप से कार्यवाही करेंगे, जैसा कि उन्होंने हिरण्यकशिपु के मामले में किया था। एक सेकंड के भीतर हिरण्यकशिपु और उसके अनुयायी नष्ट हो गए, और इसी तरह अगर ये ईश्वरविहीन सभ्यता जारी रही तो ये भगवान की एक उंगली के हिलने मात्र से एक सेकंड में नष्ट हो जाएगी। इसलिए राक्षसों को सावधान रहना चाहिए और अपनी ईश्वरविहीन सभ्यता पर अंकुश लगाना चाहिए। उन्हें कृष्ण चेतना आंदोलन का लाभ उठाना चाहिए और भगवान के प्रति वफादार बनना चाहिए, अन्यथा वे बर्बाद हैं। जैसे हिरण्यकशिपु एक क्षण में मारा गया, वैसे ही ईश्वरविहीन सभ्यता किसी भी क्षण नष्ट हो सकती है। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स गॉडलेसनेस श्रेणी में देखा गया है। उनकी शिक्षाओं का एक परिचय निम्नलिखित आठ उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की शिक्षाओं से उद्धरण: यदि कोई व्यक्ति अशुद्ध पाया जाता है या बहुत अच्छा आचरण नहीं करता है, लेकिन उसका मुझ में कृष्ण साधु एवं समन्तव्य एस पी पाँच दशमलव एक आठ बारह पर अटूट विश्वास है, वह, वह साधु है, वह साधु व्यक्ति है, वह संत है, क्योंकि वह एक योग्यता कि वह भगवान कृष्ण में पूर्ण विश्वास रखता है, वह एक योग्यता उसे एक संत व्यक्ति बनाती है। दूसरों के पास सभी अच्छी योग्यताएं हो सकती हैं, लेकिन केवल एक छोटी सी नास्तिकता के कारण वह अयोग्य है। श्रीमद् भागवतम व्याख्यान नौ जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ, मॉन्ट्रियल। मानव जीवन कृष्ण चेतना की उच्चतम पूर्णता प्राप्त करने के लिए है, लेकिन जब लोग भक्तिहीन होते हैं और राष्ट्रपति या राजा अनावश्यक रूप से सैन्य शक्ति से फूले होते हैं, तो उनका व्यवसाय लड़ना और अपने विभिन्न राज्यों की सैन्य शक्ति को बढ़ाना है। आजकल ऐसा प्रतीत होता है कि प्रत्येक राज्य तीसरे विश्व युद्ध की तैयारी के लिए परमाणु हथियार बनाने में व्यस्त है। ऐसी तैयारियां निश्चित रूप से अनावश्यक हैं, वे राष्ट्राध्यक्षों के झूठे गौरव को दर्शाते हैं। श्रीमद् भागवत दस दशमलव एक सत्रह। हालांकि नास्तिकों ने कारण और प्रभाव के किसी भी स्पर्श के बिना कई स्वनिर्मित सिद्धांतों को सामने रखा। ईश्वरविहीन नास्तिकों द्वारा प्रयोगात्मक ज्ञान के माध्यम से प्रकट संसार और साथ ही आत्मा की अभी भी व्याख्या नहीं की गई है। हालांकि उन्होंने अपने उपजाऊ मस्तिष्क द्वारा निर्मित कई सिद्धांतों को सामने रखा है। हालांकि सृष्टि के ऐसे मानसिक काल्पनिक सिद्धांतों के विपरीत नारद मुनि सृष्टि के सभी तथ्यों को सत्य रूप से जानना चाहते थे, सिद्धांतों से नहीं।
श्रीमद् भागवत दो दशमलव पाँच दो। भक्त हमेशा किसी भी कार्य को सफलतापूर्वक पूरा करने में स्वयं को सहायक मानता है और वह स्वयं द्वारा किए गए किसी भी कार्य का श्रेय लेने से इनकार करता है। नास्तिक नास्तिक गतिविधियों का सारा श्रेय लेना चाहता है, बिना ये जाने कि घास का एक तिनका भी सर्वोच्च आत्मा भगवान की अनुमति के बिना नहीं हिल सकता। इसलिए शुकदेव गोस्वामी सर्वोच्च भगवान के निर्देश पर आगे बढ़ना चाहते हैं, जिन्होंने ब्रह्मा को वैदिक ज्ञान बोलने के लिए प्रेरित किया। श्रीमद् भागवत दो दशमलव चार तेईस। दिति ये तर्क दे सकती है कि वे निजी स्थान पर यौन जीवन का आनंद लेंगे, लेकिन कश्यप ने उसे याद दिलाया कि भगवान शिव की तीन आंखें हैं, जिन्हें सूर्य, चंद्रमा और अग्नि कहा जाता है, और कोई भी उनकी सतर्कता से उतना नहीं बच सकता जितना विष्णु से बच सकता है। यद्यपि पुलिस द्वारा देखे जाने पर भी अपराधी को कभी-कभी तुरंत दंडित नहीं किया जाता है, पुलिस उसे पकड़ने के लिए उचित समय का इंतजार करती है। संभोग के लिए निषिद्ध समय भगवान शिव द्वारा नोट किया जाएगा और दिति को भूत प्रेत या ईश्वरविहीन निर्विशेषवादी बच्चे को जन्म देकर उचित दंड मिलेगा। श्रीमद् भागवत तीन दशमलव एक चार पच्चीस। कली के इस युग में भगवान कृष्ण और भगवान रामचंद्र के ईश्वरत्व का उपहास करने वाले कई रावण हैं और उन्हें उसी परिणाम का सामना करना पड़ेगा जैसा कि रावण के मामले में हुआ था। तो यह पूरी दुनिया के लिए एक खतरनाक स्थिति है कि वे सभी अलग-अलग डिग्री या तरीके से ईश्वरविहीन या नास्तिक बन गए हैं। इन दुष्टों को विनाश से बचाना संत व्यक्तियों का कर्तव्य है। इसलिए मेरी इच्छा है कि आप जैसे भगवान कृष्ण के भक्त पतित आत्माओं को नरक के सबसे अंधेरे क्षेत्र में जाने से बचाने के लिए कृष्ण चेतना के प्रचार में मिलकर काम करें। पत्र 12 अक्टूबर 1975, डरबन। ईश्वरविहीन नास्तिकों द्वारा प्रयोगात्मक ज्ञान के माध्यम से प्रकट संसार और साथ ही आत्मा की अभी भी व्याख्या नहीं की गई है। हालांकि उन्होंने अपने उपजाऊ मस्तिष्क द्वारा निर्मित कई सिद्धांतों को सामने रखा है। हालांकि सृष्टि के ऐसे मानसिक काल्पनिक सिद्धांतों के विपरीत नारद मुनि सृष्टि के सभी तथ्यों को सत्य रूप से जानना चाहते थे, सिद्धांतों से नहीं। श्रीमद् भागवत दो दशमलव पाँच दो। इस युग के अंतिम चरण, जिसे कलयुग कहा जाता है, में भौतिक जगत की सबसे खराब स्थितियों के लक्षण यहाँ बताए गए हैं। ऐसी स्थितियों का योग और सार ईश्वरहीनता है। यहाँ तक कि तथाकथित संत और सामाजिक व्यवस्था के उच्च जातियां, जिन्हें आमतौर पर द्विज जनवरी या दो बार जन्मे लोगों के रूप में जाना जाता है, नास्तिक बन जाएंगे। इस प्रकार वे सभी व्यवहारिक रूप से भगवान के पवित्र नाम को भी भूल जाएंगे और उनकी गतिविधियों के बारे में तो बात ही क्या करें। श्रीमद् भागवत दो दशमलव सात अड़तीस।